Hello friends, welcome to my channel Nishu's Zaika. मैं हूं निशु। आज हम बनाएंगे फटे हुए दूध से बहुत ही टेस्टी मिठाई, जिसे आप मिल्क केक भी कह सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले हम पैन चढ़ाएंगे गैस के ऊपर और उसमें हम डालेंगे छेना। गर्मी में अक्सर दूध फट जाता है, तो हम इस तरह से इसे मिठाई बना सकते हैं। तो इसे पहले डाल देंगे और इसका एक्स्ट्रा पानी हम निकाल लेंगे पहले से ही, और फिर गैस ऑन करेंगे और इसे हमें लगातार चलाते हुए थोड़ा सा ड्राई कर लेना है। फटे हुए दूध से आप बहुत कुछ बना सकते हैं। गर्मी में अक्सर दूध हमारा फट जाता है तो हम परेशान हो जाते हैं, तो उससे आप बहुत ही टेस्टी सब्जी बना सकते हैं, पकौड़े बना सकते हैं या पराठा बना सकते हैं। तो इसे ड्राई कर ले चलाते हुए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच मिनट के बाद कुछ इस तरह का हो गया। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे आधा कप चीनी 100 ग्राम के करीब, और फिर दो इलायची इस तरह से क्रश करके, और इसे आप 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ड्राई कर लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से ड्राई हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे पाँच से छः बादाम इस तरह से काट कर डालें, और इसे चलाते हुए आपको दो से तीन मिनट और लो फ्लेम पे इसे ड्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स, छेना की सब्जी की रेसिपी, पकोड़े की रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे घी लगाकर थोड़ा सा, और फिर हाथ में इस तरह से थोड़ा सा घी लगा लें और फिर हम इसे दबाते हुए शेप दे देंगे, चौकोर कर देंगे। फिर इसमें हम चाकू से कट लगा लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए, नहीं तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। Thank you.